नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, जो कि आपके लिए, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन मिल जाए। ठीक है जी, जो कि आपके लिए आरसीआई की तरफ से, DRDO की तरफ से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आई है, वो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे। रिसर्च सेंटर ऑफ इमारत की तरफ से, जो कि डॉक्टर अब्दुल कलाम मिश, मिसल कॉम्प्लेक्स, जो कि DRDO है, DRDO की तरफ से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आई है। कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, कब से अप्लाई कर सकता है, पूरी की पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे। ये देख सकते हो defence, defence research and development organisation यानी कि DRDO। DRDO की आरसीआई की ग्रेजुएशन, Diploma, ITI ट्रेड के लिए APPRENTISHIP खुली हुई है जी। APPRENTISHIP वैकेंसी है जी। कोई भी कैंडिडेट ये जरूर ध्यान रखे अप्लाई करने से पहले, ये APPRENTISHIP है, परमानेंट नहीं है, APPRENTISHIP है जी। DRDO में APPRENTISHIP की 25 जनवरी से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं और सात, सात फरवरी इसकी लास्ट डेट है। सात फरवरी इसकी लास्ट डेट है जी, ये जरूर ध्यान रखिएगा। सात फरवरी से पहले पहले दोपहर के बारह बजे से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात, DRDO में अप्लाई करने के लिए APPRENTISHIP के लिए कोई भी फीस नहीं है और कम से कम आपकी एज 18 साल होनी चाहिए। ठीक है, कब तक? 1 जनवरी 2022 तक। ठीक है, और टोटल पोस्टों की बात कर लेते हैं आप तो 150 यानी कि 150 पोस्टें हैं DRDO के लिए। कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, क्योंकि दसवीं तो मांगी ही है, मांगी है। ITI, Diploma और ग्रेजुएशन वालों के लिए, बीटेक वालों के लिए बहुत भरपूर अपॉर्चुनिटी है। कोई भी कैंडिडेट इस अपॉर्चुनिटी को मिस ना करे। ठीक है जी, और ये देख सकते हो इसमें DRDO के पहले आप आ चलते हैं ग्रेजुएट APPRENTISHIP, 40 पोस्टें हैं ग्रेजुएट के लिए, जिसमें बीई बीटेक मांगी हुई है, किसमें? सीईसी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में, सीएससी में, ठीक है जी, और मैकेनिकल में और केमिकल में। ठीक है, बीकॉम या बीएससी वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएट के लिए। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं DRDO technician diploma apprentice. DRDO technician diploma apprentice की 60 पोस्टें हैं जी। इसमें Diploma भी मांगा हुआ है, सेम ब्रांचेस में Diploma मांगा हुआ है। ठीक है, इसमें Diploma ही मांगा है, बीकॉम तो सिर्फ, इसमें है ग्रेजुएट वालों में, इसमें Diploma मांगा है। Diploma वालों के लिए भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। सबसे ज़्यादा पोस्टें ही Diploma, Diploma की है, जो कि 60 पोस्टें हैं। DRDO ITI apprentice, DRDO में ITI apprentice की ITI मांगी हुई है एनसीवीटीओ आईटीआई हो, एनसीवीटी हो, फिटर में हो, टर्नर में हो, इलेक्ट्रिशियन में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, मैकेनिकल में, वेल्डर में, इसी में Diploma, इसी में बीटेक या ग्रेजुएशन मांगी है और इसी में ही आईटीआई मांगी हुई है। आपके लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है जी, अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट उठाइएगा, ठीक है। ये ऑफिशियली वेबसाइट है जी, ये ऑफिशियली वेबसाइट आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे देख सकते हो आपको एक तो जीआरएफ का रिजल्ट देखने को मिलेगा, एक उसके बाद APPRENTISHIP का जो कि आपको एंगेजमेंट जो कि नोटिस आया वो भी देखने को मिल जाएगा। ओके, उसके बाद ये देख डेट दे सकते हो, 25 जनवरी से फॉर्म अप्लाई होने शुरुआत हो चुकी है, स्टार्ट हो चुके हैं। क्लोजिंग डेट की बात कर लेते हैं तो 7 फरवरी इसकी लास्ट डेट बताई है। अब आप चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन की तरफ, ठीक है जी, ताकि आपको थोड़ा सा क्लियर हो सके, ठीक है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन की तरफ आप चलते हैं। ये देख सकते हो ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जी। इसमें जो कि मैंने आपको बताया है ग्रेजुएशन बेस पर 40 पोस्टें हैं और Diploma बेस पर 60 पोस्टें हैं और आईटीआई बेस पर 50 पोस्टें, 150 पोस्टें हैं। और मेन बात कर लेते हैं इसमें जो कि आपकी स्टाइफंड रहने वाला है 9000 ग्रेजुएशन वालों के लिए और 8000 रहने वाला है Diploma वालों के लिए, और आईटीआई वालों का मान लीजिए इससे कम ही रहने वाला है क्योंकि as per government normals. Okay, that clear है। 7 फरवरी तक आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ये जरूर देखिएगा, आपको इस वेबसाइट पर ले जाकर आपने अप्लाई करना है ग्रेजुएशन और Diploma वालों ने, और जो कि आईटीआई वाले हैं कैंडिडेट उन्होंने APPRENTISHIP पोर्टल पर जाकर अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है वो आपको वेबसाइट भी मैं दिखा दूंगा, ठीक है जी। ये सारा देख लीजिए। APPRENTISHIP का आपका ये जो टेंडर होगा, ये टेंडर आपका 12 मंथ यानी कि एक साल का होने वाला है। परमानेंट नहीं है, मैंने स्टार्टिंग में ही कहा है परमानेंट जॉब नहीं है, ये सिर्फ आपको एक एज ए ट्रेनिंग ही होगी और APPRENTISHIP का मतलब ही ट्रेनिंग होता है। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं जी। <clears throat> ये देख सकते हो link will become into effect 25 जनवरी, ये पहले का स्क्रॉल चल रहा है। यहाँ पर आपको ITI apprentice, diploma graduate apprentice, BCom BSc apprentice, तीनों के तीनों अलग अलग आपको देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपने अप्लाई करना है पहले तो आप यहाँ से खोल सकते हो सीधा, ये देख सकते हो, ठीक है जी। अगर नहीं खुल रहा तो आपको यहाँ पर जिस जैसे मान लीजिए मैंने आईटीआई के लिए अप्लाई किया या Diploma के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, तो जिसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ वो नीचे ये ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर मैं Diploma कर दिया तो Diploma apprentice आ गया, बी बी ग्रेजुएशन कर दी तो ग्रेजुएशन आ गई, ठीक है। मान लीजिए मान लीजिए मैं आईटीआई वालों के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है। आईटीआई यहाँ पर कर दिया, आईटीआई आ गया, और यहाँ पर अप्लाई और एडिट दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, ये देख सकते हो।
आपके पास अगर रजिस्ट्रेशन आपने कर लिया, आपने इसका पूरा परफॉर्मा यानी कि पूरी की पूरी एप्लीकेशन आपने डाउनलोड करनी है तो यहाँ से आप इजी वे में कर सकते हो। अदरवाइज आपने रजिस्टर करना है, अप्लाई करना है तो रजिस्टर हेयर पर क्लिक करना है सिंपली, ओके। और उससे पहले मैं यही रेफर करूँगा, ये वाली जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये इंस्ट्रक्शंस ज़रूर ध्यान दीजिएगा। ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन मैंने पहले भी दिखा दिया है, ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दिया है। फिर भी किसी को कोई क्वेरी रहती है तो ये नंबर भी इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, आप कंसर्न भी कर सकते हो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, ठीक है। अप्लाई करना है, पहले आप एलिजिबिलिटी कंडीशंस देख लीजिए, आपकी एज देख लीजिए, फिर हर, हर रजिस्टर हेयर पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। ये देख सकते हो, <clears throat> ये आपको रजिस्ट्रेशन किस पोर्टल पर करना है, N A P S। N A P S का पहले रजिस्ट्रेशन मांग रहा है आपका ITI वालों का, जो कि मैंने आपको पहले भी यहाँ पर दिखाया था, ये वाला ITI वालों के लिए एन ए पी एस का यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करना है। मेरा प्राइवेट नेटवर्क होने के कारण नहीं चल रहा। एन ए पी एस ये देख सकते हो, एन ए पी एस का यही रजिस्ट्रेशन यहाँ पर मांगा है, ये देख सकते हो। Registration number in N A P S portal, N A P S portal पर आपने कभी भी अप्लाई किया है तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हो, ओके। और उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं, जैसे Diploma या ग्रेजुएशन वालों के लिए, इनके लिए भी सेम ही रहेगा। रजिस्ट्रेशन किया और एन ए टी एस पोर्टल, पहले आपने N A T S portal पर, ये तो हो गया एन ए पी एस उनके लिए, ITI वालों के लिए, और जो दूसरा मैंने बताया है आपको एन ए टी एस, ये देख सकते हो N A T S national apprenticeship training scheme, आपने इसका रजिस्ट्रेशन पहले इस पर रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद इसका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, फिर आपकी मेल आईडी डालनी है, फिर आपने यहाँ पर सबमिट करके फिर इस पोर्टल पर आना है। पहले आपने इस पोर्टल पर अप्लाई करना है, कहाँ से अप्लाई करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है जी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो नंबर पेज पर ये सेकंड नंबर ऑप्शन में सारा कुछ दिखने को मिल गया है, ठीक है। यहाँ पर मैंने पहले भी बताया आपको, आपने गौर की हो ना की हो, बीटेक वाले हैं या Diploma वाले हैं तो उन्होंने नेशनल पोर्टल पर जाना है। नेशनल पोर्टल यानी एन ए टी एस के पर पहले इस पर रजिस्ट्रेशन आपने करना है। अगर ITI वाले कैंडिडेट हैं तो ITI वाले कैंडिडेट ने APPRENTISHIP पोर्टल पर ही अप्लाई करना है। ये APPRENTISHIP पोर्टल है एन ए पी एस का, ठीक है जी। दोनों के लिए अलग अलग है। अगर आप ग्रेजुएट है और पहले उस पर आपने रजिस्ट्रेशन जरूर करना है, ठीक है, फिर ही आप इस पर DRDO के लिए अप्लाई कर पाओगे। अगर आपने लोकल पर नहीं किया, यानी कि इन पोर्टल्स पर आपने नहीं किया, तो एन ए पी एस या एन टी एस पर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आप DRDO के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। I hope so भी मैंने पूरी क्वेरी आपकी क्लियर आउट कर दी है। बाकी ये आप पूरी पोस्टों की डिटेल्स भी देख सकते हो, इसके डाउन में सारी की सारी इसमें भी देखने को मिल जाएगी आपको। ठीक है जी। यहाँ पर आपको ये आपको वेबसाइट भी इन्होंने दे दी है, यही चीज़ आपको पीडीएफ में भी मैंने प्रोवाइड करवा दी है। ये पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, टेंथ चाहिए, अगर आप Diploma या iti के जिससे भी अप्लाई कर रहे हो उसकी डिग्री चाहिए, Diploma चाहिए, iti सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपका पीडब्ल्यूडी से हो तो पीडब्ल्यूडी का भी आईडी प्रूफ चाहिए, ठीक है, सर्टिफिकेट का। और आपका एक आईडी कार्ड यानी कि Aadhaar card, voter card, PAN card, driving licence कुछ भी हो, एक आधार कार्ड और बैंक कॉपी, पासबुक कॉपी भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो आपकी स्टाइफंड आएगा बैंक कॉपी में आएगा। उसके बाद इकोनॉमिक वीकर सेक्शन हो तो वो भी आपका चाहिए, ठीक है। एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट जो कि सिविल असिस्टेंट सर्जन से मिलेगा वो भी आपका चाहिए, और दो पासपोर्ट साइज आपको अपलोड करने के लिए चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्स सारे आपको अपलोड करने पड़ेंगे। किस किस साइट पर, बाय मैं फिर जाते जाते बता देता हूँ ताकि कैंडिडेट बार बार पूछते हैं। Diploma और बीटेक वाले जो कैंडिडेट हैं उन्होंने एन ए टी एस वेबसाइट पर पहले लॉगिन करना है, फिर इस वेबसाइट पर आकर DRDO के लिए फिर अप्लाई होगा। पहले N A T S apply site पर अप्लाई कर कर उसका रजिस्ट्रेशन नंबर लेकर फिर इसमें DRDO में आपने अप्लाई करना है। उसके बाद iti वालों ने जो कि iti ट्रेड वाले अप्लाई करेंगे APPRENTISHIP के लिए, पहले उन्होंने APPRENTISHIP की साइट पर अप्लाई करना है, ठीक है जी। एन पी एस पर, इंडियन नेशनल APPRENTICESHIP पर पोर्टल पर अप्लाई करना है, फिर आपने इस पर आकर रजिस्ट्रेशन करना है DRDO के लिए। अगर आपने पहले अप्लाई नहीं किया तो अब कीजिए, अब भी नहीं करोगे तो आप DRDO के लिए अप्लाई एलिजिबल नहीं हो पाओगे, ठीक है। I hope so भी आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन सारी समझ आ चुकी हैं। फिर भी मैं जाते जाते बता देता हूँ, अठारह साल कम से कम एज मांगी हुई है और सात फरवरी तक आप लास्ट सात फरवरी तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकोगे, इसमें कोई भी फीस नहीं है। आज पच्चीस तारीख से शुरुआत हो चुकी है फॉर्म फिलअप होने की। I hope so ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत बढ़िया रही है। अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो कृपया करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर कर। अगर हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि हो सकता है आपके एक शेयर से किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो, ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.